हुआ है हलो स्टुडेंट्स हाव और यू और गोट नाओ तो कॉंबिनेशन आपको करना हो तो आपको पहले ही जानना पढ़ता है कि किस्या कैसे व्रक करता है और सैल कॉम कैसे कनेक्ट करें तो सबसे पहले अगर सैल की बात करें तो ये तो उसका पॉज़ेड टर्मिनल यह उसका नेगेटिव डर मीनल कि वाजय टर्मिनल बढ़ा होता है नेगेटिव टर्मिनल छोटा होते हैं कि वह पॉज़ेटिव में इसे करणट बहार की ओर गई %6 करणट अंदर की ओर आता है एक स्वेंजनल मैंसOut ऑफ थयुक्रत करेंट ओके दूसरी बात याद रखो कि यहां पर जो कनेक्शन होता है दर टू टाइपस ऑफ कनेक्शन फॉस्ट है हेल्पिंग कॉंबिनेश्ट है हेल्पिंग मतलब कैसा है हेल्पिंग मतलब कि यहां पर यह ओपोजिट एंड्स आप सेल्स आर कनेक्टेड इसेल्स के जो ओपोजिट एंड है वो कनेक्ट हो जाएंगे लाइक इस एसे यह एपसिलोन वन यह एपसिलोन टू या तो फिर आप एसे भी हो जाएंगे यह एपसिलोन वन यह एपसिलोन टू ठीक है यह है helping combination जहां पर आपको दोनों की sign क्या लेनी है सेम लेनी है दूसरा है ओपोजिंग ओपोजिंग कॉंबिनेशन में आपको यह याद रखना है कि यह अगर पॉजिटिव यह नेगिटिव है तो सामने यह नेगिटिव और यह पॉजिटिव आना चाहिए या तो यह नेगिटिव यह पॉजिटिव है तो सामने यह पॉजिटिव यह नेगिटिव आना चाहिए लेट सेप्सिलोन वन एप्सिलोन टू एप्सिलोन टू थे यहां पर आपको यहाद रखना है कि here any one from two is positive and other is negative एक positive लेना है एक आपको negative लेना है अब बात करते हैं working की तो battery working कैसे करेगी यह आपको ध्यान देना है कि battery working कैसे करेगी तो battery always जो होगा वो combination जो होगा combination जो भी आएगा combination follows larger battery तो फिर लार्जर cell को वो follow करेगा कि भी कौन सा epsilon 1 अगर larger है या epsilon 2 larger है कौन larger है उसके ही सबसे यहाँ पर आपको follow मिलेगा ठीक है और हम उसमें सबसे पहले combination लेंगे series का फिलहाल यह लिख लो चलो फटा फटा तो यहाँ पर देखते हैं अब series combination चलो series combination में आपको करना क्या होता है वो देखो तो सबसे पहले series combination series combination में यह आपका sorry यह आपकी पूरी लाइन है यह A इस बी इस इस जिग जग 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 इंटर्न रेजिस्टन्स आर वान एप्सिलोन वान सेम वे एप्सिलोन टू जग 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 आर्टू अब करण की बात करते हैं तो करण पॉजिटिव में से बहार आएगा मतलब यह आपका करण्ट अगर हापका करण्ट और आपको पताए कि शीरीज में करण्ट कॉंस्टन रहता है यह करण्ट तो चलो स्टार्ट करते हैं एक पॉइंट से इस वी एए कि माइनस कि माइनस तो जब भी आप लिखने जाओ यह से पूरे जो सिस्टम आपको दिया है जिसमें को फ़ो सिंटर और अब क्वानेक्टर है कि अपको कर आप करना पड़ेगा किलना करना पड़िगा किर्चाफ क्रोन की according यह positive यह negative मतलब अगर हम यह बात करें कि यह battery का positive terminal है suppose 10 volt यह battery का negative terminal है suppose minus 10 volt तो हम जा कहां रहे है current की बात मत करो current नहीं हम कहां जा रहे हैं तो हम हमारा जो observation है वो A से लेके B तक है हम इस direction में जा रहे हैं left से right तक तो पहले जो आएगा वो 10 volt आएगा और हम जा कहां रहा है minus 10 volt तो मतलब कि जो potential है वो reduce हो रहा है that's why negative एप्सिलोन वन ओके similarly यह opposite है यहां पर opposite वर्क आपको मिल रहा है अभी रेजिस्टर में देखो current का flow क्या होता है तो current का flow होता है higher potential to lower potential current कहां जाता है higher potential to lower potential तो अभी आप ध्यान से देखो कि आप जा रहे हो left to right मतलब इस direction में lower से higher मतलब आप increase हो रहे हो आई यार वन कि ओके तो यह ध्यान रखना है कि potential कैसा आपको जाना है यह रहा माइनस यह उसमें भी आपको सेम करना है IR2 plus is equals to VB VB को इस्तरफ लेके आओ VA-VB और सबको पीछे के ओर लेके जाओ Epsilon 1 plus Epsilon 2 minus IR1 minus IR2 Potential difference between A and B is suppose V Epsilon 1 plus Epsilon 2 minus I common R1 plus R2 V it's Epsilon equal minus IR equal देखो यह बैटरी के टर्मिनल जैसा हो गया V equals to Epsilon minus IR where Epsilon equal is equals to Epsilon 1 plus Epsilon 2 and R equal is equals to R1 plus R2 अगर suppose मैंने यहाँ पे बैटरी अगर चेंज कर दी क्यासे चेंज कर दी तो यह ज़रा द्यान से देखो कि चलो यह रहा यह याद रखना टर्मिनल चेंज करने से बैटरी का internal resistance जो है वो चेंज नहीं होता है यह यह रहता है यह आर वन यह आर टो Epsilon 1 Epsilon 2 यह आई यह आई यह आई यह आई तो ध्यान देना VA-EMF1 मतलब Epsilon 1 प्लस IR1 अब यहाँ पर ध्यान से देखना यहाँ पर आप positive to negative जाते थे तो आपने जहां गए वो symbol यूज किया तो यहाँ पर आप negative to positive जाओगे तो आप जहां जाओगे वो आपको यूज करना है VB so VA-VB is equals to Epsilon 1 minus Epsilon 2 minus IR2 it's Epsilon 1 minus Epsilon 2 minus minus sorry minus common लिए चो लाइ खाम करो आरवन प्रसाइड तो यह हो गया Epsilon equal minus IR equal तो आप ध्यान से देखो जो R equal है बैटरी को change करने से उसमें कोई फरक नहीं पड़ा जो पहले था वो ही बाद में भी मिला कोई फरक नहीं लेकिन जो Epsilon equal था वो change हो गया Epsilon 1 minus Epsilon 2 and here Epsilon 1 is greater than Epsilon 2 अगर सपोज Epsilon 2 वड़ा होता सपोज Epsilon 2 greater than Epsilon 1 होता तो यह जो current है वो इस direction में जाता यह है न वो इस direction में होता है ठीक है और बैटरी किसी सबसे work कर दी बैटरी जो भी combination है वो किसको follow करता है higher battery को मतलब कि ध्यान से देखो बाहार देता है मतलब तूवर्ड दे लेप्ट और यह कहां देता तूवर्ड दे राइट लेकिन इसकी capacity ज्यादा है इसकी capacity ज्यादा है इसलिए वो epsilon 2 को overcome करेगा नाई तो नाई मैं राजा तो वो इसे उल्टी डिरेक्शन के current को follow करने देगा नहीं और सब current इसी और मतलब कि पूरा जो combination है वो epsilon 1 को follow करेगा पूरा combination किसे follow करेगा epsilon 1 को ठीक है तो यह हमारा कुछ system है जो आमने यह तो पुरा नॉर्मल है और यह जो है वो आमने एक्स्ट्रा किया कि अगर बैटरी को interchange करते है तो क्या होता है तो बैटरी को interchange करने से सिर्फ epsilon change होता है register नहीं similarly if n cells are connected so epsilon equal वो n times होगा epsilon 1 plus epsilon 2 plus epsilon n और और एक्वाल जो होगा वो आर वन प्लस आर्टू प्लस आर्टू प्लस और यह किसका equation है तो यह जो equation है वो resistance के series combination का है देखो resistance का series combination यह आप बैटरी को छोड़ो resistance देखो कैसे change combination दूसरी बात current divide नहीं होता है that means series combination so series combination ka register are equal is equal to our 1 Plus R Publius dot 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 RN और Epsilon Equal is equal to 1, 2, 3 Subcionalization मगर इन में से अगर कोई भी बैटरी अगर उल्टी हो गई तो वो माईनस हो जाएगी क्या हो जाएगी माईनस if all are equal all are equal तो हो जाएगा n epsilon और यह हो जाएगा nr सबका addition epsilon plus epsilon plus epsilon plus dot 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 epsilon तो series combination में आपको करना क्या पड़ता है सबका addition तो n epsilon n is what number of cells are connected in the circuit clear तो यह है आपका series combination series combination में V equals to epsilon minus IR totally बले चाहे 10 cell या 100 cell काम क्या होने वाला है बैटरी का ही तो बैटरी का टर्मिनल वाल्टेज वी इकोल्स टू एप्सिलोन मैनस आई ए र को फॉलोव करेगा epsilon is equal to algebraic sum algebraic sum क्योंकर बैटरी CD ulti CD ulti connected है तो उसी साब से answer मिलेगा ठीक है आर ईकॉल आर उकॉल मदलब सबका register equal होता है clear तो फटा वट से लिक रो चलो हो गया ऑके चलो parallel में जाते है अब है valid combination थोड़ा सा complex combination हो उसमें आपको थोड़ा थ्यान देना पड़ेगा क्यों की parallel combination में Mean दिक्कत आती है करंट की करंट डिवाइड होता है अगर बात करें पैरलल की यह रेजिस्टर इंटर्ल रेजिस्टर यह ए यह बी यहां से आएगा करंट आई वन एपसाइलोन वन आर वान आर टू एपसाइलोन टू आई टू और यहां पे जाएगा आई सेम आई दो पार्ट में डिवाइड होगा क्लियर यहां पे मुझे ऐसा कुछ कॉम्बिनेशन और सेट अप लेना है कि यह क्या है यह है यह क्या है बी चलो वी यह से स्टार्ट करते हैं वी यह फिर आप कहां जा रहे हो यहां से उपर जाओगे सिर्फ एक की सेल की बात करते हैं सब की बात नहीं करते हैं उपर जाओगे यह रहा आपका सेल सेल में कहां जाना है आपको पॉजिटिव टू नेगेटिव जहां जा रहे हो वही लिखना पड़ेगा करंट कहां आ रहा है यह आई वन यह है आपका हायर यह है आपका लोवर तो आप क्या कर रहे हो लोवर से हायर में जा रहे हो मतलब प्लस आई वन आर वन ओके इस इक्वल्स टू वी बी वी बी को इस तरफ ले क्या हो Epsilon 1 minus I1R1 इस V Epsilon 1 V minus अभी I1R1 को subject बनाव I1R1 is equals to Epsilon 1 minus V I1 is equals to Epsilon 1 minus V बाइ आरवन ओके क्या किया मैंने वी ए फिर उपर कहां जा रहे हो आप पॉजिटिव टू नेगेटिव माइनस फिर करण कहां जाता है हायर पोटेंशियल तू लोवर पोटेंशियल और हम कहां जा रहे है उल्टा लोवर से हायर तो प्लस आईवन रवन इस इकोल्स टू वी बी तो वी ए माइनस वी बी इसे इस्तरफ ले के आओ तो माइनस एपसिलोन वन इस इकोल्स टू आईवन रवन अब क्या किया मैंने इससे वी ले लिया अब इस एपसिलोन वन को इस्तरफ ले के आओ मतलब वो नेगेटिव होगा या स्वारी वी को उस्तर अपने के जाओ वो नेगेटिव हो जाएगा एपसिलोन वन माइनस वी बाई आर वन स्मिलर्ट ली करना पड़ेगा ठीक है चलो एक बारब प्रैक्टिस करते हैं यह से स्टार्ट अब नीचे देखना है में नीचे आओगे कौन सा है बैटरी का पॉजिटिव दूसरा कौन सा है नेगेटिव मतलब हम जब अब्जर्वेशन कर रहे हैं तो हम कहां जा रहे है पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल मतलब की लोवर पोटेंशल में सिमिलरली करंट जो है वो यह रहा हायर टू लोवर हायर पोटेंशल टू लोवर पोटेंशल तो आप कहां जा रहे हो लोवर से हायर मतलब आप तो अच्छे ही जा रहे हो प्लॉस I R 2 is equals to V B V A minus V B equals to Epsilon 2 minus I 2 R 2 it is V Epsilon 2 minus I 2 R 2 I 2 R 2 is equals to Epsilon 2 minus V I 2 is equals to Epsilon 2 minus V by R 2 ओके तो यह रहा आपका दो करंट अब हमारे पास फॉर्मिला क्या है कि टोटल करंट I is a sum of the two currents दूनों की value डाल दो Epsilon 1 minus V by R 1 plus Epsilon 2 minus V by R 2 चलो एक काम करते है सबके नीचे Epsilon 1 by R 1 minus V by R 1 plus Epsilon 2 by R 2 minus V by R 2 यह दोनों को लिखा माइनस के साथ V कॉमन लेता हूं अब देखना करना क्या है मुझे इससे इस तरफ लेके आओ इससे इस तरफ लेके जाओ अब यह वन अपनार वन प्लस वन अपनार टो यह क्या हुआ तो ध्यान से लेको आरवन और आटो किसमें है पैरलल में है किसमें है पैरलल में और यह जो उरकों कंबिनेशन हो गिसका scheint मिनेशन पैरलल का और भाउम है तो वन आपवन आट्व लॉस वज अपवन आपवन ए एपसायलों वन अल वन लॉस एपसायलों तो अल टौ अ मैनिस तो यह वीको सब्जेट बनाओ Epsilon 1 by R1 Epsilon 2 by R2 Divide by 1 upon R1 Plus 1 upon R2 Minus I divide by 1 upon R1 Plus 1 upon R2 ठीक है? तो अभी देखो ध्यान से Epsilon 1 by R1 Plus Epsilon 2 by R2 Divide by 1 upon R1 Plus 1 upon R2 Minus I यह हो जाएगा 1 upon R equal 1 upon R equal को उपर की ओर बेजो Epsilon 1 by R1 Plus Epsilon 2 by R2 Divide by 1 upon R1 Plus 1 upon R2 Minus I R equal ओके? तो कही ना कही अगर बैटरी के equation से जाओ तो यह होना चाहिए Epsilon equal Minus I R equal ठीक है? बैटरी का जो formula है V equals to Epsilon minus I R के इसाब से यह होना चाहिए Epsilon equal तो Epsilon equal क्या मिला आपको? तो कि Epsilon equal मिला Epsilon 1 by R1 Epsilon 2 by R2 Divide by 1 upon R1 Epsilon plus 1 upon R2 Epsilon equal Epsilon 1 by R1 Epsilon 2 by R2 Divide by इसे क्या बोलते है? 1 upon R equal अभी R equal कहां जाएगा? उपर चला जाएगा क्योंकि denominator of the denominator transfer to the numerator यह रहा R equal Epsilon 1 by R1 plus Epsilon 2 by R2 इसे नीचे लेके आओ तो यह रहा आपकी बूख का प्रूफ Epsilon 1 by R1 plus Epsilon 2 by R2 ओके लेकिन आपका जो original Epsilon equal है वो यह रहा सिर्फ बैटरी का EMF और आपको पता है R equal कितना होता है? 1 upon R1 plus 1 upon R2 ओके गॉट इट तो यह रहा हमारा combination parallel combination चलो फटाफट लिखो फिर मैं आपको N cells के लिए समझाता हूँ चलो हो गया अभी देखो अगर N cells connect होते तो क्या होता है? अगर if N cells are connected अगर connect होते हैं तो त्यान देना Epsilon 1 by R1 plus Epsilon 2 by R2 plus Epsilon 1 by Rn divide by 1 upon R1 plus 1 upon R2 plus dot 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 1 upon Rn अगर कोई cell ultra connected होता suppose कोई cell अगर ultra connected होता तो जो ultra connected है उसे negative आपको consider करना है क्या करना है? और जो R equal है और गर कोई अगर ऐसा होता कि all are same if EMF of all cells are same ultimately जो register of all cells are same हो जादा ठीक है तो यहां पर देखो epsilon equal epsilon by R epsilon by R dot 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 epsilon by R divide by one of one R plus one of one R dot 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 one of one R तो यह कितनी बार लिखा हमने तो N बार N epsilon by R और यह कितनी बार आता तो वो भी N बार RR cancel कितनी बार आता N times और यह भी कितनी बार आता N times R R cancel N N cancel ओ बाप रहे यह तो देखो क्या हुआ यह हो गया कि अगर मैं N cells N cells अगर combination में डालता हूँ और वो भी सभी same cell है like this सभी same cell है तो इन सबका EMF किसी एक के EMF जितना ही होता सबका EMF जो total entire EMF of the system जो है वो किसी एक बैटरी के EMF जितना होता हम लोग यह मान के चले कि सर्फ एक बैटरी ही वर्क करती है और कोई वर्क ही नहीं करती है पूरी बैटरी सब मिला के एक ही बैटरी का EMF देगी पर यार रखना combination जो है वो सीथे होने चाहिए अगर combination पलट गए तो दिकत आएगी ओके clear इतना done फटा फट लिख लो चलो फिर तुरा आगे और समझाना है ओके हो गया C अगर सीरीज की बात करें तो EPSILON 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 plus dot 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 EPSILON N और N times EPSILON और अगर पैरलल की बात करें EPSILON equal is equals to EPSILON 1 by R1 EPSILON 2 by R2 dot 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 EPSILON N by RN दिवाइड by 1 of 1 R1 plus 1 of 1 R2 plus dot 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 1 of 1 RN अगर सब सेम होते EPSILON EPSILON by R दिखाता हूँ कि 10 सेल मेरे ऐसे connected है ठीक है दस तो दस का EMS कितना होगा तो कि 10 EPSILON जितना होगा अगर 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 कभी पता चला कि यह जो 10 सेल है उसमें दो सेल मैंने उल्टे लगा दिये हैं तो आप कैसे काउंट करोगे कैसे काउंट करोगे यह बताऊ चलो तो आप सिंपल काउंट करोगे कि सर अगर आपने दस सेल सीधे लगाए है और सिर्फ दो सेल उल्टे है यह दो उल्टे ठीक है तो दस मैंसे दो को निकाल दो ना आठ हो जाएगा अरइट EPSILON लेकिन मुझे यहां पर लिखना है तो मैं कैसे लिखूंगा तो आप लोगों को तो मिल गया कि दस में से दो निकाल दो आठ हो जाएगा ठीक है क्लियर नहीं होगा पहले यह देखो सिधे कितने सेल एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ चेल सीधे है कितने है आठ चेल सीधे है और कितने से ल्टे दो सेल उल्टे है हुआ है शीक सेपसिलोन हो हो गया अभी तो आड़ गिना ता ना उमने दस में से 2 नीकल दो और तो यह तो नस्य हमें से तो यह जैंड निकल दें तो 8 श्य वहते जैंट तो यह ची जो उपर काया ना पर्लेब उसे बूल जाओ कि दो स्कुर्是 मैं कि विल्टे उसंसे मैंने कितने कर दिए तो 2 मैंने कर दिए मतलब कि जो 10 सीथे उसमें से 2 वैसे ही रытTO का इए में तू ऐन सा देहो भी 10-2-8 Epsilon-2 Epsilon it is 6 Epsilon देखो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ आठ सीधे और दो उल्टा टोटल आपने पहले कितने गिने थे 10 एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस दस का दस Epsilon उसमें दो उल्टे तो वहां निकालो तो कितने सीधे हुए आठ सीधे और जो तो उ आठ बैटरी को ओपोस करने की कैपसिटी रखते हैं वह आठ बैटरी को ओपोस करेंगे तो आठ माइनस टू छे तो आपको ऐसे गिनना है कि सपोस्पोस अगर सपोस्पोस ज्यान देना हो पेटा थोड़ा सा अगर डाउट हो तो मुझे कमेंट्स में लिखोट मैं आपको बताऊंगा कि एफ एन सेल्स आर गीवन ठीके तो एपसाइलों इकोल जो होगा वो हो जाएगा एन एपसाइलों फ्रॉम देम एम सेल्स अर्टॉंड पल्टो तो ध्यान देना पहले एन था उसमें से आपने एम तो पलट दीए तो इतने आपके पॉजिटिव रहे और यह जो बाकी पल्टे वो कैपैसिरी रखते हैं उस पॉजिटिव को चेंज करने की मतलब यह दस था उसमें सेल्ट दो पल्टे तो हो गया आट ओके और यह जो दो एपसिलॉन थे जो उल्टे वह भी आपको काउंट करने पड़े के मांट देड़फोर माइनस एम एंड माइनस एम माइनस एम एपसाइल ओके तो जब भी आप देखो तो याद रखना कि अगर आप टोटल की बात करो कि टोटल कितने सेल है टोटल कितने सेल है टोटल कितने सेल है टोटल एन सेल है तो पॉजिटिव कितने है एंड माइनस एम नेग तो एन माइनस टू एम आपको काउंट करना पड़ेगा क्लियर तो यह आप ध्यांद से रखना ओके हो गया इतना चलो लिक लोग फटापट फास्ट ओके चलो तयकुम міघ माईंब अके है इ भीक का उया है माईंस बदेखे प्यांदा ए थडेलبة equ इन सीरीज मतलब मतलब पहला कॉम्बिनेशन था हमारा सीरीज का कॉम्बिनेशन उसमें सेल ऐसे दिया था यह एक एक्स्टर रेजिस्टर कनेक्टेड है यह आर वान यह यह एमफ यह एमफ टू यह करंट आई यह करंट आई तो वी इक्वल्स टू एपसाइलों इक्वल माइनस आई यार इक्वल के अंदर आपको आर एड करना पड़ेगा क्योंकि जो रेजिस्टर है वो सिरीज कॉंबिनेशन में है तो आपको जस्ट यहां पे प्लस आर एड करना पड़ेगा और कुछ करने की जरुरत यह भी इक्वल्स टू एपसाइलों माइनस आई आर इक्वल प्लस और कोईे कंबिनेशन नों सिरीज हो या पैरलल हो उसमें आपको शिर्फ आर इक्वल में प्लस आर करना पड़ेगा और कुछ करने की जरुरत नहीं क्लियर इतना हो गया ठीक है तो यह हमारा कॉंबीनेशन ऑफ सेल उसमें अगर एक्सान गभर कनेक्ट करते हैं तो आपको जो भी डीसेंस अपको मिलने वाला है जो भी रेजिस्टर उस रेजिस्टर में आपको प्लस और एड करना पड़ेगा और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है clear? लिख लो तो यह है आज का हमारा topic combination of cells clear?